नमस्कार दोस्तों, इधर जब भी चुनाव नज़दीक आते हैं तो कुछ वादे याद दिलाए जाते हैं। वो वादों में बहुत सारे वादे होते हैं। तो कांग्रेस के घोषणा पत्र में एक वादा था छत्तीसगढ़ में कि कांग्रेस सत्ता में आएगी तो वो sharabbandi करेगी। अब आस पड़ोस का जो हमारा राज्य है बिहार, वहां पे sharabbandi है, गुजरात में sharabbandi है, पर कम राज्य हैं जहां पे sharabbandi है। अधिकांश राज्य ऐसे हैं जहां पर कि वहां की आय का, वहां के राजस्व का 20% से अधिक भाग जो है वो शराब से मिलता है। इसलिए कोई भी सरकार हो वो sharabbandi पर आ, फैसला लेने से थोड़ी घबराती है और उसके दुष्परिणाम की भी बात करती है। वो कहती है कि यदि sharabbandi करना है तो उसकी एक प्रोसेस होगी और छत्तीसगढ़ में लगातार इसको लेकर बात हो रही है। अब चूंकि नवंबर में छत्तीसगढ़ के चुनाव हैं तो इस पर रोज बयानबाजी अब कर रहे हैं कि इन्होंने गंगा जल उठा के कसम खाई थी, ये पूरा नहीं कर रहे हैं। तो ये बहस जो है, और इधर हम देख रहे हैं कि जो केंद्र सरकार की एजेंसी है, वो चाहे ईडी हो चाहे इनकम टैक्स हो, उसने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और बाकी लोगों को शराब नीति बनाने में कुछ हेराफेरी के चक्कर में जेल भेज रखा है। छत्तीसगढ़ में भी बहुत बड़े पैमाने पे छापेमारी हो रही है और उसमें भी एक बात आ रही कि sharabbandi को लेकर या शराब की बिक्री को लेकर दोनों तरह की बहस है। एक तरफ तो लोग sharabbandi की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो शराब बिक रही है उसमें हेराफेरी को लेकर ईडी रोज तरह तरह के वक्तव्य दे रही है और उसमें करोड़ों रुपए का घोटाला होने की बात कर रही है। हम इससे परे जो बात कर रहे हैं, जाने माने चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने sharabbandi को लेकर बिहार सरकार पे हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि sharabbandi कानून बेकार है। उन्होंने यह भी कहा है कि गांधी जी ने कभी यह नहीं कहा था कि सरकारों को sharabbandi करनी चाहिए। हालांकि उन्होंने कहा है कि शराब पीना गलत बात है। प्रशांत किशोर कहते हैं कि पूरी दुनिया में ऐसा कोई प्रमाण नहीं है कि कोई देश, राज्य या समाज यह कह सके कि उन्होंने sharabbandi लागू करके अपने लोगों की सामाजिक, आर्थिक विकास को किया है। दरअसल बिहार में sharabbandi के बाद अवैध शराब की बिक्री बढ़ी है। इसके साथ ही कई बार जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत हुई है। इसके बाद से ही sharabbandi को लेकर nitish kumar प्रशांत किशोर के निशाने पर है। गौरतलब है कि ये वही पीके यानी प्रशांत कुमार हैं जिन्होंने नीतीश को बिहार की सत्ता में पहुंचाने में बेहद अहम भूमिका निभाई थी। इसके अलावा sharabbandi के विरोध में प्रशांत किशोर कहते हैं कि एक और अहम बात यह है कि sharabbandi के चलते जो राजस्व का नुकसान सरकार को हो रहा है, उसकी भरपाई वो अन्य सुविधाओं में टैक्स बढ़ाकर पूरा कर रही है। हम आज बिहार की sharabbandi पे इसलिए चर्चा कर रहे हैं क्योंकि छत्तीसगढ़ में भी sharabbandi एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। यहाँ राज्य सरकार ने इस पर फैसला लेने के लिए कमेटी गठित की है। वरिष्ठ विधायक सत्यनारायण शर्मा इसके अध्यक्ष हैं। वे ऐसे दौर में शराब और शराब के कारोबार को लेकर जब राज्य में ईडी की कार्रवाई हो रही है, दिल्ली से लेकर छत्तीसगढ़ जिसकी जद में है, चुनाव भी नजदीक है और छत्तीसगढ़ एक आदिवासी बाहुल्य राज्य है, यहाँ कई परंपराओं में से शराब एक अहम भूमिका निभाती है। ऐसे में sharabbandi केवल सियासी मुद्दा ना होकर रह जाए, ये सामाजिक और आर्थिक मसला भी है, इस पर बात करने की जरूरत है। अगर हम अपने समय के सबसे बड़े शायर की बात करते हैं तो गालिब साहब, तो गालिब साहब का मशहूर शेर है कि गालिब छुटी शराब पर अब भी कभी कभी। तो दरअसल गालिब ने शराब को लेकर या और भी बहुत सारे शायरों ने बहुत सारी शायरी लिखी है, बहुत सारी बातें हुई है। अगर हम हरिवंश राय बच्चन की बात करते हैं तो उनकी मधुशाला है और तमाम लोगों के अपने अपने संस्मरण हैं कि वो लगातार इसको लेकर लिखते हैं। तो मैं गालिब साहब की बात कर रहा था, तो गालिब साहब चूंकि वो किसी को नहीं बख्शते और वो जानते हैं कि ये जो शराब है ये इसमें चाहे वो मुल्ला हो चाहे वो शराब पीने वाला आदमी हो, वो दोनों ही कहीं ना कहीं आ, दोनों की पसंद में ये शामिल है। तो गालिब साहब का एक मशहूर शेर है कि कहाँ मैखाने का दरवाजा गालिब और कहाँ वाइज, पर इतना जानते हैं कल वो जाता था कि हम निकले। सवाल ये है कि जो लोग इसकी sharabbandi की बात कर रहे हैं, तो अभी यहाँ के आबकारी मंत्री ने एक बयान दिया कि ये यहाँ संभव नहीं है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कहते हैं कि जब लोग शराब पीना बंद कर देंगे तो हम sharabbandi कर देंगे। अब जो प्रशांत किशोर कह रहे हैं कि आप जैसे गालिब कहते हैं कि वो जगह बता दे जहां गाल वाइज शराब पीने दे मस्जिद में बैठकर, या वो जगह बता दे जहां खुदा ना हो। तो गालिब से लेकर मैं कह रहा हूं उसके पहले के भी शायर हों या बाद के शायर हों, कवि हों, सब ये एक दूसरे से इस तरह की बात करते हैं। अब चूंकि चुनाव नजदीक आ रहा है तो जो राज्यसभा सांसद सरोज पांडे हैं, जिन्होंने मुख्यमंत्री को सरकार बनने के डेढ़ साल बाद ही रक्षा सूत्र भेजकर sharabbandi का वादा याद दिलाया था और राज धर्म याद दिलाया था, अब चूंकि चुनाव आ रहा है तो तमाम तरह के धर्म, तमाम तरह के वादे याद दिलाए जाएंगे और ये अपील की जाएगी मुख्यमंत्री से कि उनकी सरकार जो है जिसने ये कहा था वो ऐसा करे। जबकि हकीकत यह है कि पंद्रह साल डॉक्टर रमन सिंह की भी सरकार रही और रमन सिंह की सरकार में ही सरकारी दुकानों से शराब की बिक्री प्रारंभ हुई और वो सिलसिला बाद में भूपेश बघेल की सरकार में चला। अब जिसको लेकर ईडी कह रही कि शराब दुकानों से जो शराब बिकनी थी उसमें कुछ लोगों ने हेराफेरी की। अब ये तो बाद में जांच में पता चलेगा कि ईडी जो 2000 करोड़ की बात कर रही है उसमें कितनी सच्चाई है कि कोई ईडी के दबाव में तो नहीं कह रहा है, पर ईडी इस समय घेर रही है, तो चाहे वो मनीष सिसोदिया को घेरे दिल्ली में, चाहे वो राज्य में बाकी लोगों को घेरे। आज भूपेश बघेल का जो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं उनका बयान आ रहा है कि जिन लोगों को ईडी शराब की अवैध बिक्री या उससे लाभ कमाने में पकड़ रही है उनको कह रही कि वो इसमें मुख्यमंत्री का नाम लें। ईडी ये दबाव बना रही चुनाव के पहले कि इसमें मुख्यमंत्री को भी कहीं ना कहीं शामिल किया जाए, और भाजपा इसको लेकर जो आरोप लग रहे हैं उसमें भाजपा भी जगह-जगह बयानबाजी कर रही है, प्रदर्शन कर रही है। तो इस समय छत्तीसगढ़ में अगर कोयले को लेकर ईडी ने कार्रवाई की है तो उसके बाद दूसरी बड़ी कार्रवाई शराब की बिक्री को और उसमें जिन लोगों ने लाभ कमाया है, जो उसमें लोग शामिल हैं, उनको लेकर भी बयानबाजी है। तो हम जानते हैं कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएगा तो चुनाव में शराब क्या रोल प्ले करती है मुझे कहने की जरूरत नहीं है। वो सारी राजनीतिक पार्टियां इस हमाम में किस तरह से डूबी होती हैं वो मतदाता जानता है, उनके बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं है। पर हम ये जानते हैं कि जब कोई शराब पीता है और ज़्यादा शराब पीता है और वो उसके साथ कायदे से नहीं रहता तो उसका असर घरेलू हिंसा में होता है, और सबसे ज़्यादा यदि इसका कोई सब शिकार होता है तो घरेलू महिलाएं होती हैं, बच्चे होते हैं, और बहुत बार जो कमज़ोर तबके के लोग हैं, गरीब तबके के लोग हैं, वो अपनी पूरी है या उनके पास जो कुछ संपत्ति कई बार शराबखोरी में वो गंवा देते हैं। और गांव-गांव में लोग कहते हैं कि शराब बिकती थी, पर अब चूंकि गवर्नमेंट बेच रही है तो कोचियों को अवैध शराब की बिक्री से अलग करने के नाम से रमन सिंह सरकार ने अपने तीसरे कार्यकाल में सरकारी दुकानों से शराब की बिक्री शुरू की थी और जो अभी भी छत्तीसगढ़ में जारी है। हमने देखा कि कोरोना के समय कुछ अवसर के लिए शराब की दुकानें बंद हुई, पर जैसे ही खुली तो सबसे ज्यादा भीड़ वहां हुई। अभी हम लगातार देख रहे हैं कि हम जो बात प्रशांत किशोर कह रहे हैं वो हम भी जानते हैं कि हम पूरे पश्चिमी देश को या बाकी देशों को कहें तो कम ही देश हैं जहां पर कि शराब प्रतिबंधित हो, चूंकि वहां बिक्री होती है और बहुत आसानी से बिक्री होती है। अब सवाल ये है कि प्रशांत किशोर जो बात उठा रहे हैं बिहार के को लेकर, और वो जहां वहां पर कि अवैध शराब पीने से लोग मरे हैं और जो शराब से होने वाली राजस्व थी उसकी भरपाई दूसरी चीजों से की जा रही है और उस पर जनता पे टैक्स पड़ रहा है, तो अब छत्तीसगढ़ में भी ये मुद्दा गरमाने वाला है और भाजपा धीरे धीरे कांग्रेस को इस पे घेरने की कोशिश कर रही है। प्रशांत किशोर एक चुनाव के रणनीतिकार हैं और वो बिहार में ये बात कह रहे हैं कि आप नीतीश कुमार को कह रहे हैं कि आप बताइए कोई एक देश जिसकी आर्थिक स्थिति इससे सुधरी हो, कोई एक अध्ययन बताइए। तो छत्तीसगढ़ में भी बयानबाजी तो हो रही है, बातचीत भी हो रही, कमेटी भी गठित हुई है, मुख्यमंत्री भी इस पर बयान दे रहे हैं, भाजपा के लोग भी इस पर बयान दे रहे हैं, इस बीच में ईडी भी इस पर कार्रवाई कर रही है। तो पूरे चर्चा में कहीं ना कहीं जो है वो शराब है, उसकी बिक्री है, उसकी वैध अवैध दोनों तरह की बिक्री है। तो हमको लगता है कि जो लोग इसके शौकीन हैं वो तो कहीं ना कहीं उसको पा लेते हैं। अगर हम गुजरात की बात करें तो दीव दमन दीप में अगर आप वीकेंड पे जाते हैं तो आपको लगता है कि मेला लगा है, यहाँ पर लोग जो हैं शराब पीने आते हैं और वहाँ से पी के जाते हैं और बहुत सारे लोग परमिट लेते हैं। बहुत बार अलग अलग जो होटलें हैं वो इसी से चलती हैं। और मैं जब परसाई को याद करता हूँ, हरिशंकर परसाई को, उनकी जन्म सदी चल रही है, तो उनकी एक कहानी है वैष्णव की फिसलन, और उसमें वैष्णव जो एक शाकाहारी भोजनालय रेस्टोरेंट खोलता है, उसको बाद में धीरे धीरे अपने व्यवसाय को बढ़ाने के लिए वो सब करना पड़ता है जो अभी इन दिनों हम किसी बार में देखते हैं, किसी होटल में देखते हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ उपलब्ध होती हैं। तो हरिवंश राय बच्चन की पंक्तियों को मैं इस तरह से कोट करके कह सकता हूँ कि मंदिर मस्जिद भेद कराते, मेल कराती मधुशाला। तो पता नहीं मधुशाला मेल कराएगी या नहीं कराएगी, पर इस समय लोग कहीं ना कहीं मंदिर मस्जिद को लेकर आमने सामने हैं। इसीलिए अब देखना है कि आने वाले समय में छत्तीसगढ़ के चुनाव में ये मुद्दा कितना गरमाता है कि शराब की बिक्री को लोग रोकने की बात करते हैं कि उसके लिए और कोई तर्क देते हैं। प्रशांत किशोर जैसा रणनीतिकार जो चुनाव का है वो बिहार सरकार पे सवाल उठा रहा है। तो ये इस समय ये सोचने का विषय है और मुझे लगता है इस पर बातचीत प्रारंभ हो गई और तेजी से बातचीत प्रारंभ हो गई है। निश्चित रूप से बीजेपी इसको एक मुद्दा बनाएगी। कांग्रेस किस तरह से अपने पक्ष में बात करेगी ये आने वाला समय बताएगा। नमस्कार।